मैं समझाता हूं कि कैसे हम इंश्योर करेंगे कि आपके बायोलॉजी में 340 प्लस मार्क्स आए। कुछ सवाल के जवाब तो आपको बिल्कुल पता है, आप तो रट गए होंगे। क्या सर पेपर एनसीईआरटी के बाहर आता है? नहीं जी। क्या नीट का पेपर बहुत डिफिकल्ट होता है? नहीं जी। क्या बिल्कुल एनसीईआरटी से 20 से चुन के उठा के लाइन दे से सवाल बना दिया जाता है? हाँ जी। क्या कोई फिक्स पैटर्न है क्वेश्चन का कि इसी तरह के सवाल आएंगे या इसी तरह के एग्जाम पैटर्न होगा या इसी वेटेज पे सवाल आएंगे? नहीं जी। तो इन सबको मद्देनजर रखते हुए मैंने एक कोर्स डिवाइस किया है आपके लिए, that is the biology crash course for the next 45 days. और इन 45 दिन में मैं इंश्योर करूंगा कि आपके नीट एग्जाम 2023 के सारे सवाल आपसे बन जाएंगे या देखे हुए आएंगे। तुम सिली मिस्टेक करोगे that is your fault not mine, ठीक है। तो क्या क्या करने वाले हैं इस कोर्स में मैं आपको बताता हूं, ठीक है। सबसे पहला बेटा कि हम पूरी एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन जैसे पढ़ते हैं वो पढ़ेंगे, खास करके फेज वन चैप्टर जो है हमारे, फेज वन चैप्टर के सारे चीज हम एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन ही पढ़ेंगे। मतलब बिल्कुल एनसीईआरटी को मैं निचोड़ के आपके सामने रख दूंगा, सब कुछ आपको क्लास में ही याद हो जाएगा। फेज वन चैप्टर मतलब जैसे लिविंग वर्ल्ड हो गया, बायोलॉजी ऑफ विकास हो गया, रट्टाफिकेशन वाले चैप्टर। जो फेज टू और फेज थ्री के चैप्टर जैसे जिसमें समझना पड़ेगा ह्यूमन फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी, तो उसमें हम हैंड रिटन नोट्स और उसके बाद एनसीईआरटी को डिसाइफर करेंगे, जिससे आपकी तैयारी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। तो आपको अपनी एनसीईआरटी हर क्लास में खोलनी है, एक कॉपी रखना है जहां पे आप मेरे साथ नोट्स लिखेंगे। ये नहीं कि चाहे पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो, पीडीएफ मिल जाएगा आपको, बट मेरे साथ आप क्लास में नोट्स बनाएंगे तभी आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। तो ये आपका एक बार सिलेबस कंप्लीशन कराता है, ठीक है। This is your first syllabus completion, एक बार आपका सिलेबस यहां से कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आप मेरे साथ पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर के थ्रू चैप्टर रिवाइज करेंगे, ठीक है। हम ऐसे नहीं हुआ कि हम एनसीईआरटी को घिसे जा रहे हैं दस दस बार, नहीं बेटा, है ना। हम चैप्टर रिवीजन किसके थ्रू करेंगे? पीवाईक्यू के थ्रू। तो बात मानो मेरा कि जो पिछले 33 साल में नहीं हुआ इस साल क्या हो जाएगा, राइट। तो पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर के थ्रू मेरा फर्स्ट रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड रिवीजन मेरा कंप्लीट हो जाएगा जो मैं टॉप 10,000 क्वेश्चन करूंगा, जो सबसे अवेटेड सीरीज होती है मेरी, बच्चों ने देखा है कि उसी सीरीज से एज इट इज क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इन टॉप 10,000 क्वेश्चन के थ्रू हम अपना सेकंड रिवीजन करेंगे। रिवर्स इंजीनियर करा के मैं आपकी रिवीजन करा रहा हूं बेटा, जिससे आपका टाइम बचेगा और एफिशिएंटली आप अपने की टॉपिक्स को स्ट्रेंथन कर पाएंगे। आपको दोबारा बार बार एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लोग बोलते हैं ना एनसीईआरटी 10 बार पढ़ लो, एनसीईआरटी 20 बार पढ़ लो, क्यों पढ़ लो भाई, नहीं पढ़ने की जरूरत है। मैं रिवर्स इंजीनियर करके आपके डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट पे फोकस करूंगा और की जो आपकी दिक्कत है वहां उस पर अटैक करके आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। तो दो रिवीजन की मैंने बात कर ली। अब बोलोगे सर तीन रिवीजन तो कम से कम करा दो, करा दिया बेटा। अब जो ये पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर के सवाल आपसे नहीं बनेंगे, टॉप टेन थाउजेंड क्वेश्चन के सवाल आपसे नहीं बनेंगे। इनको आप एक नोटबुक में रखोगे जिसको मैं कहता हूं मिस्टेक नोटबुक। अगर मिस्टेक नोटबुक आपको थोड़ा वैसा लगता है कि नेगेटिव लगता है तो आप उसको लर्निंग डायरी बोल सकते हैं, ठीक है। और एग्जाम के एक वीक पहले जो मिस्टेक नोटबुक तुमने बनाया है उसको हम लोग रिवाइज करेंगे और आपका तीसरा रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, बहुत कम टाइम में, मात्र 100 से 150 घंटे मैक्सिमम 100 टू 150 आवर्स में ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा सीरीज। और ये 150 घंटे इंश्योर करेगा कि आप बायोलॉजी में 340 प्लस मार्क्स लाएंगे, ठीक है।